के लिए अभी लाने की क्या जुरूरत थी सारे जो विपक्ष के निता है सब कह रहे हैं कि ये ठीक चुनाव के पहले नोटिफेकेशन लेके आए हैं पहले बात तो C.A.E. की ज़रूरत क्या थी और इसकी नोटिफेकेशन चुनाव के दो या तीन महीने पहले देखे मैं पहल की रादनिती कर रहे हैं इसलिए टाइमिंग का महतो नहीं है भारतिय जनता पार्टी ने 2019 में अपने घोषना पत्र में कहा है कि हम C.A.E. लेकर आएंगे और पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांगलादेश के जो सरनार्थी है उनको नागरिकता देंगे तो भारतिय जन पार्टी का एजन्डा बहुत सपस्ट है और वो एजन्डे के आधार पर हमें बहुमत मिला है 2019 में ही ये बिल संसत के दोनों सदनों ने पार कर दिया उसके बाद कोविड के कारण थोड़ा लेट हुआ अब टाइमिंग का क्या महतो है सरकार ने अपनी विल चूने जाने से पहले अभी व्यक्त कर दी है चुनने के बाद फस्ट प्राविटी में पहले ही साल में दोनों सदनों से इस कानून को मानेता मिल गई है रूल्स फॉर्मालिटी है अब टाइमिंग का या पोलिटिकल गेन या लॉस का सवाल नहीं है अब विपक्स तुरुष्टी करन की रा आता हूं कि आप एक्स्पोज हो चुके हो यह मत करिये पूरे देश की जनता जानती है कि यह इस देश का कानून है और चार साल में मैं कम से कम 41 बार बोला हूं कि यह होगा चुनाओ के पहले होगा अब क्या मतलब है टाइमिंग का सवाल करने का इतने साल तो हुआ नहीं न बिल्ट से प्रगठ होता है या रूल से प्रगठ होता है और बियस्ली बिल्ट से रूल व्यवस्ता करता है जो करने में पहले कोविड के कारण और बाकी सारे पोलिटिकल इस्यूस के करण लेठ हुआ मगर कब से नागरिकता मिलेगी तो 2014 के पहले से वो ठमरूल वहीं का वहीं है आज क्या फरक पड़ गया है बताइए भारतिय जनता पार्टी को के लिए पोलिटिकल घेन का बुद्दा नहीं है भारतिय जनता पार्टी के लिए हमारे नेता नरेंदर मोदी जी के लिए अफगानिस्तान पाकिस्तान और बंगलादेश से आए हुए करोडो सरनार्थियों को उनका अधिकार देने का मुद्दा है उनकी वेदना से मुक्ति दिलाने का मुद्दा है और उनकी तीन पीडी को नियाय दिने का मुद्दा है जो कॉंग्रेस पार्टी ने कभी नहीं दिया आप कह रहे हैं करोडो लोग यहां आएंगे लेकिन ये पॉलिटिकल नहीं है मतलब आपको कोई पॉलिटिकल फाइदा नहीं होगा लेकिन जो विपक्ष है वो कहती है कि आप एक नया वोट बैंक बना रहे हैं बीजेपी एक नया वोट बैंक बना रही है अपने लिए देख 370 को हटाएंगे उनका हिस्ट्री है जो बोलते है वो करते नहीं है मोधी जी का हिस्ट्री है जो भातिय जन्ता पारिटी ने कहा है नरेंदर मोधी ने कहा है वो पत्थर की लखील है मोधी की हर गैरेंटी पुरी होनी